जानना चाहूँगी, वैसे ये प्रश्न मैं आपसे कई बार कर चुकी हूँ, ये जो हमारा यूरिन है, यूरिन जब हम पास करते हैं तो कई बार क्या है कलर भी चेंज नज़र आता है और हमने कहीं ये सुना भी और आपसे भी हमने सुना है कि अगर यूरिन का कलर चेंज होता है तो इससे भी पता किया जा सकता है कि आपको कोई रोग हो रहा है। तो वही मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि यूरिन का कलर बदलना क्या वाकई में यही है कि हमें कोई रोग हो गया है या होने वाला है?
हाँ देखिए, वाकई आपने सही फरमाया कि पेशाब का कलर बदलता रहता है और पेशाब गाढ़ा और पतला भी होता रहता है। दरअसल पहले के दौर में आदमी के पास जब इंतज़ाम नहीं था ये पेशाब या पॉटी टेस्ट करने का या थूक टेस्ट करने का, तो तब भी एक वैद्य या एक hakim मरीज़ से उससे कहता था कि अपने सुबह का पेशाब लेकर आना या थूक लेकर आना या पॉटी लेकर आना। तो उसको ये तजर्बा होता था कि कैसे कलर का और कितना गाढ़ा और कितना गंदा पेशाब इसको आता है, तो वो उस पर गौर करता था। एक नज़र ऐसे देखा, शीशे की बोतल में वो आता था, वो समझ जाता था कि इसको क्या रोग है। तो अब ये जांच का तरीका बना है, तो ये भी इसको टेस्ट करते हैं और फिर बताते हैं कि इसमें कितना गाढ़ापन है, कितना इन्फेक्शन है या इसमें कुछ बीमारी है कि नहीं है। तो यूरिन का कलर पीला, और जब ज़्यादा पीला होता है तो वो लाल सा होने लगता है। तो अगर लाल सा आता है तो समझ लीजिए इन्फेक्शन काफ़ी है। अगर पीला है और मामूली पीला है तो समझ लीजिए कि वो पानी उस शख्स को ज़्यादा पीना चाहिए जिसका पेशाब पीला आ रहा है। एक दिन में अगर दो से ढाई लीटर, तीन लीटर पानी पीकर भी अगर हमारा पेशाब पीला आता है तो समझ लीजिए कि हम किसी इन्फेक्शन में घिर गए हैं। और अगर दो से ढाई लीटर पानी पीने के बाद पेशाब सफ़ेद आने लगे तो आप समझ लीजिए कि आपको इन्फेक्शन नहीं है।